Hello everyone and welcome to the second video of neck pain series तो previous video में हमने देखा था कि कौनसी वज़े से हमारी जो neck है उसमें pain होता है तो अगर आपने वो video नहीं देखा तो please उसे जरूर देखिए क्योंकि मैंने उसमें जो भी orthopedic condition है हमारी neck के related उसके बारे में समझाया है तो आज के वीडियो में हम देखेंगे कि कौनसे कौनसे areas affect होते है हमारे neck के surrounding तो अगर आप मेरे चैनल पे नए है तो उसे जरूर सब्सक्राइब करिए वीडियो को like करिए और जितना हो सके उतना अपने family and friends के साथ share करिए क्योंकि हमारे जो थर्ड वीडियो में मैं आपके साथ share करूंगी proper sleeping position to avoid neck pain तो प्लीज चैनल को जर्दी से subscribe कर दीजिए So without wasting any more time, let's get started Neck pain में ये जरूरी नहीं है कि सिर्फ हमारी neck affect हो Chances है कि neck के साथ साथ हमारी shoulder joints affect हो सकता है हमारी जो upper back यानि की जो trapezius muscle है वो affect हो सकता है हमारे पूरे हाथ में हमें जंजना heart feel हो सकती है तो ये सिर्फ हमारा posture correct करने से ठीक नहीं होगा ना कि हमारा pillow change करने से ठीक होगा इसके लिए जो condition है उसको detail में समझना बहुत जरूरी है तो ये video end तक जरूर देखे क्योंकि मैं आपको specific condition wise समझाओंगी कि कौन से areas affect होते हैं तो जो first condition है वो है cervical spondylosis जैसे कि हम सब जानते हैं कि cervical spondylosis generally age related होता है एक particular age के बाद patients neck pain की complain करते हैं तो इसमें हमारी neck के साथ साथ हमारी upper back affect होती है हमारे shoulder joints affect होते हैं और हमारे हाथ भी affect होते हैं patients neck stiffness की complain करते हैं हाथों में weakness की complain करते हैं और कभी-कभी उन हाथ में numbness जैसा भी feel होता है जो second reason है वो है cervical radiculopathy cervical radiculopathy generally तीन condition की वज़े से होता है जो first है वो है disc herniation या तो फिर disc prolapse इसमें क्या है हमारी जो disc है वो अपनी जगा से थोड़ी आगे आ जाती है या तो फिर उसका थोड़ा part आगे आता है आगे जाती है वहाँ पे constant pressure आता है और उसकी वज़े से हमारे हाथों में जनजना हट जैसा feel होता है जो second condition है वो है disc degenerative changes degenerative changes में हमारी जो spine है उसकी margins थोड़ी rough हो जाती है वहाँ पे spur जैसा form होता है और वो जो spur है वो हमारी nerves को constant दबाता रहता है और उसकी वज़े से हमारे हाथ में जनजना हट होती है और जो third reason है वो है neck injury अगर आपको neck में कोई injury हुई है तो chances है उसकी वज़े से भी आपको हाथ में जनजना हट हो सकती है third reason is cervical ankylosing spondylitis तो इसमें क्या है हमारी joint है हमारी spine के joints है उसमें starting stage में inflammation देखने मिलता है और जो later stage है उसमें जो joints है वो fuse हो जाते है और उसकी वज़े से हमारी जो neck है वो stiff हो जाती है और हमारा posture वो भी deviate होता है तो ankylosing spondylitis में generally हमारी spine ही affect होती है इसकी वज़े से हमें fatigue यानि थकान जैसा feel होता है हमारा posture है वो jeans हो जाता है और हमारे neck में ही हमें pain होता है fourth and last reason is trapezitis trapezitis का मतलब हमारा ये जो trapezius muscle है उसमें अगर swelling हो या तो फिर हमारी spasm जैसा feel हो spasm का मतलब यहां पी अगर आप palpate करे तो थोड़ा आपको hardness जैसा feel होगा तो उसे spasm कहता है अगर वो हो तो chances है कि उसकी वज़े से भी जो nerves हमारी neck से जाती है उसमें थोड़ा दबाव आ सकता है और उसकी वज़े से हमारी neck में pain हो सकता है तो generally trapezitis over exercises की वज़े से हो सकता है या तो फिर in activity की वज़े से हो सकता है या तो फिर आप laptop के सामने जादा time तक बैठे है और आपका जो posture है वो गलत है तो उसकी वज़े से हमारे muscles से उसमें spasm develop होता है और हमारी neck, हमारी upper back and हमारे arms में हमें pain होता है neck pain की वज़े से chances है कि patient को headache भी हो headache का जो main reason है वो हमारे जो neck के surrounding muscles है specially हमारे base of the skull अगर वहाँ पे muscles tightness है तो उसकी वज़े से patient को tension feel होता है और वहाँ से patient का headache start हो जाता है और headache की साथ साथ patient कभी कभी dizziness की भी complain करते है dizziness का मतलब चकर आना तो वो भी अगर हमारा posture गलत है या तो फिर muscle tightness है तो भी हमें देखने मिलता है I hope आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया हो तो please उससे ज़रूर like करिए और जितना हो सा कि अतना अपने family and friends के साथ share करिए and stay tuned for the next video thank you